राजस्थान का एकीकरण, राजस्थान का एकीकरण, राजस्थान के एकीकरण का श्रेय सरदार वल्लभ भाई पटेल, जिनको भारत का लोह पुरुष कहते हैं, को दिया जाता है। राजस्थान का एकीकरण सात चरणों में पूरा हुआ। राजस्थान का एकीकरण 18 मार्च 1948 से शुरू होकर 1 नवंबर 1956 को पूरा हुआ। इसमें आठ वर्ष सात माह चौदह दिन लगे। कितना वर्ष समय लगा? आठ वर्ष सात महीने और चौदह दिन। आज़ादी के समय राजस्थान में 19 रियासतें और तीन ठिकाने और एक केंद्र शासित प्रदेश अजमेर मेरवाड़ा था। कितनी रियासतें? 19। ठिकाने कितने? तीन। केंद्र शासित प्रदेश कितने? एक। ठिकाने कौन कौन से थे? ठिकाने थे लावा था, ठिकाना कुशलगढ़ था और ठिकाना निमराना था। ये तीन ठिकाने और उन्नीस रियासतें और एक केंद्र शासित प्रदेश अजमेर मेरवाड़ा था। राजस्थान के एकीकरण के चरण। एकीकरण की प्रक्रिया में शामिल होने वाली पहली रियासत अलवर और अंतिम रियासत सिरोही अजमेर मेरवाड़ा क्षेत्र थे। एकीकरण में शामिल होने वाली पहली रियासत कौन सी थी? अलवर थी और अंतिम थी अजमेर मेरवाड़ा। राजस्थान में सबसे पुरानी रियासत मेवाड़ और सबसे नवीन रियासत कौन सी थी? झालावाड़। सबसे पुरानी मेवाड़ और सबसे नवीन रियासत थी झालावाड़। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत जोधपुर और सबसे छोटी रियासत थी शाहपुरा। सबसे बड़ी रियासत क्षेत्रफल की दृष्टि से थी जोधपुर और सबसे छोटी क्षेत्रफल की दृष्टि से रियासत थी वो थी शाहपुरा रियासत। राजस्थान की एकमात्र मुस्लिम रियासत टोंक थी। एकमात्र मुस्लिम रियासत कौन सी थी? टोंक थी। सबसे बड़ी रियासत क्षेत्रफल की दृष्टि से जोधपुर, सबसे छोटी रियासत क्षेत्रफल की दृष्टि से शाहपुरा और एकमात्र मुस्लिम रियासत थी टोंक। अब देखते हैं राजस्थान एकीकरण के सात चरण एक एक करके। तो देखिए राजस्थान एकीकरण का प्रथम चरण इस प्रकार है। एकीकरण का प्रथम चरण जिसकी तिथि 18 मार्च 1948, सम्मिलित रियासत एवं ठिकाने अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली और निमराना। ये चार ठिकाने, ये चार रियासतें और एक ठिकाना निमराना इसके अंदर शामिल किया गया। राजधानी अलवर को बनाया गया। इसके उद्घाटनकर्ता एन वी गाडगिल थे। प्रधानमंत्री शोभाराम कुमावत अलवर से बनाए गए। प्रधानमंत्री कौन बनाए गए? शोभाराम कुमावत अलवर। प्रथम चरण के राज प्रमुख उदयभान सिंह धौलपुर के शासक को बनाया गया और नामकरण इसका किया था के एम मुंशी ने। अगला चरण है राजस्थान एकीकरण का द्वितीय चरण जिसकी डेट है 25 मार्च 1948। दूसरे चरण में सम्मिलित रियासतें एवं ठिकाने टोंक, ठिकाना लावा, बूंदी, कोटा, झालावाड़, शाहगढ़, प्रतापगढ़, डूंगरगढ़, बांसवाड़ा, डूंगरपुर बांसवाड़ा, ठिकाना कुशलगढ़ और किशनगढ़। इसके उद्घाटनकर्ता भी एन वी गाडगिल थे। इसके प्रधानमंत्री गोकुललाल असावा जो शाहपुरा के थे, राज प्रमुख भीम सिंह कोटा के बनाए गए और उपराज प्रमुख बनाया गया बहादुर सिंह बूंदी के। ये था राजस्थान एकीकरण का दूसरा चरण। अब देखते हैं राजस्थान एकीकरण का तीसरा चरण। तीसरे चरण का नाम संयुक्त राजस्थान, तिथि 18 अप्रैल 1948, सम्मिलित रियासत उदयपुर रियासत को मिलाया गया, राजधानी भी उदयपुर को बनाया गया। उद्घाटनकर्ता तीसरे चरण के पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। प्रधानमंत्री माणिक्यलाल वर्मा उदयपुर से बनाए गए, राज प्रमुख भोपाल सिंह उदयपुर से बनाए गए, उपराज प्रमुख भीम सिंह कोटा से बनाए गए। ये राजस्थान एकीकरण का तीसरा चरण। अब देखते हैं राजस्थान एकीकरण का चतुर्थ चरण, जिसकी तिथि है तीस मार्च उन्नीस सौ उनपचास। नाम है इसका व्रत राजस्थान। चतुर्थ चरण नाम व्रत राजस्थान, तिथि तीस मार्च उन्नीस सौ उनपचास। सम्मिलित रियासत एवं ठिकाने संयुक्त राजस्थान में जयपुर, जोधपुर, जैसलमेर, बीकानेर रियासतें शामिल कर दी गई। राजधानी जयपुर को बनाया गया। उद्घाटनकर्ता इसके सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। प्रधानमंत्री हीरालाल शास्त्री जयपुर को बनाया गया। महाराज प्रमुख भूपाल सिंह उदयपुर को बनाया गया। राज प्रमुख मान सिंह द्वितीय जयपुर को बनाया गया। उपराज प्रमुख भीम सिंह कोटा को बनाया गया। ये राजस्थान एकीकरण के चार चरण हो गए। अब देखते हैं राजस्थान एकीकरण का पंचम चरण। राजस्थान एकीकरण का पंचम चरण जिसका नाम संयुक्त व्रत राजस्थान था, तिथि पंद्रह मई उन्नीस सौ उनचास था। सम्मिलित रियासत एवं ठिकाने व्रत राजस्थान में मत्स्य संघ को शामिल किया गया। राजधानी जयपुर को बनाया गया। सम्मिलित रियासत एवं वृद्ध राजस्थान और मत्स्य संघ था। राज प्रमुख पंचम चरण का मान सिंह द्वितीय जयपुर से बनाए गए। षष्ठम चरण जिसका नाम राजस्थान संघ, इसकी डेट थी 26 जनवरी 1950। सम्मिलित रियासत एवं ठिकाने थे संयुक्त वृहद राजस्थान एवं सिरोही राजस्थान में शामिल। आज ही के दिन इस भौगोलिक क्षेत्र को आधिकारिक राजस्थान नाम मिला। इसकी राजधानी जयपुर थी। मुख्यमंत्री हीरालाल शास्त्री को बनाया गया। राज प्रमुख मानसिंह द्वितीय जयपुर से बनाए गए। अब ये राजस्थान एकीकरण का सप्तम चरण, तो आइए देखते हैं राजस्थान एकीकरण का लास्ट चरण। एकीकरण के सप्तम चरण की डेट थी एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन। अजमेर, मेरवाड़ा, आबू देलवाड़ा व मध्य प्रदेश के मंदसौर जिले का सुनेल टप्पा गांव राजस्थान में शामिल। सिरोंज उपखंड मध्य प्रदेश को दिया गया। राजधानी जयपुर, मुख्यमंत्री मोहनलाल सुखाड़िया और राजस्थान के प्रथम राज्यपाल बनाए गए गुरुमुख निहाल सिंह को। किसको बनाया गया? गुरुमुख निहाल सिंह, जिनको राजस्थान का प्रथम राज्यपाल बनाया गया। ये था राजस्थान एकीकरण के सात चरण। राजस्थान एकीकरण के कितने चरण थे? सात चरण। नेक्स्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर दे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.